हम आपको बता रहे थे कि स्वामी बाल मुकुंदाचार्य धरने पर बैठे हैं। झगड़े का पूरा मामला है। ऐसे में इस झगड़े के मामले को लेकर धरना दिया जा रहा है। बीजेपी के प्रत्याशी है बाल मुकुंदाचार्य, हवा महल से उम्मीदवार हैं और आपको बता दें कि आदर्श नगर के प्रत्याशी Ravi Nayyar भी उनके साथ मौजूद है। आप तस्वीरों में देख सकते हैं कि बाल मुकुंदाचार्य के बगल में ही Ravi Nayyar खड़े हैं और पूरा मामला झगड़े से जुड़ा हुआ है। ऐसे में सख्ती अब दिखा रहे हैं बाल मुकुंदाचार्य और अब धरने पर वो बैठ चुके हैं और उनके साथ Ravi Nayyar भी मौजूद है। आपको बता दें कि हवा महल से प्रत्याशी है बाल मुकुंदाचार्य, आदर्श नगर से Ravi Nayyar प्रत्याशी है और दोनों धरने पर बैठे हैं। तस्वीरों में आपको दोनों नजर आ रहे होंगे क्योंकि झगड़े से जुड़ा पूरा मामला है। ऐसे में इस मामले को लेकर बाल मुकुंदाचार्य अब सख्त नजर आ रहे हैं, धरना वो दे रहे हैं, धरने पर आकर बैठ गए हैं। जयपुर का ये पूरा मामला है। आपको बता दें कि हवा महल से बीजेपी के प्रत्याशी है बाल मुकुंदाचार्य, तो वहीं भाजपा ने आदर्श नगर से Ravi Nayyar को।
आज नींबू का बाग शिव कॉलोनी में करीब 25-30 बाइकर्स, उससे पहले 25-30 बाइकर्स आए, काफ़ी हल्ले करे। उसके बाद एक घर में घुसकर घर में सरियों से उन्होंने हमला किया और अगले ने बचाव किया तो उसके एक हमारे वाले आदमी का पाँव टूटा है और बाकी लोग जो हैं वो वहाँ से मार के भाग गए। पुलिस को शिकायत की, पुलिस को बताया तो पुलिस ने उल्टा उनको रास्ते में लाके छोड़ दिया राहगीर बताकर। हमारे पास बाइक के नंबर हैं और जो सरियों के वहाँ दीवार पे और गेट पर जो मारे हैं वो पूरे निशान हैं और यहाँ हमारे वाले जो हैं उनको तो बैठा रखा है और उनके वाले गिरफ्तार नहीं हैं।
तो आपको बता दें कि जिस तरह से उन्होंने कहा कि यहाँ पे झगड़ा किया गया और सरियों से हमला किया गया, कुछ लोग यहाँ पर घायल भी हुए हैं, पुलिस को मामला भी दिया गया, लेकिन पुलिस ने बदमाशों को राहगीर बताकर छोड़ दिया है। तो यहाँ पर आक्रोशित नजर आए वो। first india को उन्होंने बोला कि जिस तरह से झगड़ा हुआ था उस झगड़े के बाद पुलिस को सख्त एक्शन लेने की जरूरत थी, लेकिन जब पुलिस को इस पूरे मामले को लेकर बताया गया तो पुलिस ने उन लोगों को छोड़ दिया बाद में और ये कहकर छोड़ दिया कि ये लोग राहगीर है। तो आपको बता दें कि बाल मुकुंदाचार्य इस झगड़े को लेकर आक्रोश व्यक्त कर रहे हैं और धरने पर वो बैठ गए हैं क्योंकि कुछ बदमाशों ने बाइक पर आकर हमला यहां पर किया है।
आपको किसने बोला ये वाली मैटर बोलने के लिए? बाल बाइट में बोला कि बालमुकुंदाचार्य ने? फिर ठीक। अपनी मर्जी से मत बोल देना कुछ यहाँ।
तो आपको बता दें कि आदर्श नगर के प्रत्याशी Ravi Nayyar भी उनके साथ में मौजूद हैं। तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि बगल में ही Ravi Nayyar खड़े हैं और दोनों आक्रोश व्यक्त कर रहे हैं क्योंकि जिस तरह से हमला किया गया इस हमले को लेकर अब आक्रोशित नजर आ रहे हैं। और आपको बता दें कि पुलिस को यहां पर पूरा मामला भी दिया गया और जब पुलिस ने इस पूरे मामले की जांच की तो पुलिस ने उन बदमाशों को छोड़ दिया और ये कहा कि ये राहगीर है, इनकी कोई गलती नहीं है। ऐसे में कई सवाल यहाँ पर वो उठा रहे हैं और कह रहे हैं कि सख्त कार्रवाई की यहाँ पर जरूरत है, क्योंकि जिस तरह से हमला किया गया उन बदमाशों के द्वारा, कई जो लोग हैं वो बाइक पर बैठ के आए। बाल मुकुंदाचार्य ये कहते हुए भी नजर आए कि उस बाइक के नंबर भी हमारे पास है। ऐसे में इस मामले पर गहनता से जांच करनी चाहिए और साथ में Ravi Nayyar भी उनके साथ मौजूद हैं। और आपको बता दें कि जिस तरह से हमले किए गए, सरियों से यहां पर हमला किया गया था और वो कह रहे हैं कि गेट पर सरियों के निशान भी है, तो पुलिस को इन सब के आधार पर जांच करने की जरूरत है। और आक्रोशित वो नजर आ रहे हैं, धरने पर बैठ गए हैं। हवामहल से बीजेपी के प्रत्याशी है बाल मुकुंदाचार्य, आदर्श नगर के प्रत्याशी Ravi Nayyar भी उनके साथ मौजूद हैं। तो यहाँ पर देखिए स्वामी बाल मुकुंदाचार्य धरने पर हैं और झगड़े से जुड़ा पूरा मामला है। तो बता दें कि बाल मुकुंदाचार्य ने कहा है कि जिस तरह से कई लोगों ने हमला किया है, कई बाइकर्स आए धरने पर, वो अब बैठे हैं क्योंकि लगातार कह रहे हैं कि जिन्होंने हमला किया उन पर कार्रवाई होनी चाहिए। ऐसे में आक्रोश व्यक्त कर रहे हैं यहाँ पर। उनके साथ आदर्श नगर के प्रत्याशी Ravi Nayyar भी मौजूद हैं। आपको बता दें कि जिन लोगों ने हमला किया था, जिन बाइक्स पर वो आए थे, उन बाइक के नंबर भी उनके पास है। ये भी अभी कहते हुए सुनाई दे रहे थे बाल मुकुंदाचार्य, उन्होंने कहा कि बाइक के नंबर भी हमारे पास है और उसके आधार पर पुलिस को जांच करनी चाहिए। और उन्होंने ये भी कहा कि जिस तरह से हमले किए गए सरियों से, सरियों के निशान भी हैं और साथ में ये भी कहा कि कई लोग इस हमले में घायल हो गए हैं, उनके लोग घायल यहाँ पर बताए जा रहे हैं, ऐसा बाल मुकुंदाचार्य का कहना है। और आपको बता दें कि आदर्श नगर के प्रत्याशी भाजपा ने जिन्हें आदर्श नगर से उम्मीदवार बनाया है Ravi Nayyar, वो भी उनके साथ मौजूद हैं। और दोनों तस्वीरों में आपको नजर आ रहा है, लाइव तस्वीर आपको दिखा रहे हैं हम। आप तस्वीरों में देख सकते हैं कि बाल मुकुंदाचार्य धरने पर हैं और उनके साथ आदर्श नगर के प्रत्याशी Ravi Nayyar भी मौजूद हैं और पूरा मामला झगड़े से जुड़ा हुआ है। आपको बता दें कि कुछ बाइकर्स ने हमला किया है और बाल मुकुंदाचार्य ये कहते हुए नजर आ रहे थे कि उनके लोगों पर हमला किया गया, सरियों से यहां पर हमला किया गया है और इस हमले में कई लोग घायल भी हुए हैं। बाल मुकुंदाचार्य के जो लोग हैं वो यहाँ पर घायल हो गए हैं और जब पुलिस को सूचना दी गई तो पुलिस ने उन्हें ये कहकर छोड़ दिया कि वो राहगीर है, उनकी कोई भी गलती इस पूरे मामले पर नहीं है। ऐसे में वो कार्रवाई को लेकर संतुष्ट नहीं है और कह रहे हैं कि जल्द से जल्द जितने भी आधार उन्हें दे दिया गया है पुलिस को, उस आधार पर जांच करनी चाहिए, सख्त से सख्त कार्रवाई हो। आपको बता दें कि बाल मुकुंदाचार्य धरने पर हैं और उनके साथ आदर्श नगर के प्रत्याशी Ravi Nayyar भी मौजूद है। लाइव तस्वीरें first india आपको दिखा रहा है जयपुर से।
करना क्या है?
तो बाल मुकुंदाचार्य अभी बता रहे थे कि किस तरह से हमला किया गया और उन्होंने ये कहा कि कई लोगों ने बाइक पर बैठकर वो लोग आए, उन्होंने सरियों से हमला किया और सरियों से जो हमला हुआ उसके निशान भी वहां पर मौजूद हैं जहां पर हमला किया गया था और बाइक के नंबर भी उनके पास है। तो आखिर क्यों कार्रवाई नहीं की जा रही है?
उन्हें तो फ़ोटो काटो।
तो लाइव तस्वीरें जयपुर से आप देख रहे हैं जहां पे धरना दिया जा रहा है। हवा महल के प्रत्याशी बाल मुकुंदाचार्य धरना दे रहे हैं, उनके साथ आदर्श नगर के प्रत्याशी Ravi Nayyar भी मौजूद है। झगड़े से जुड़ा पूरा मामला है और ऐसे में लगातार कार्रवाई की मांग वो कर रहे हैं, धरने पर हैं और आक्रोश व्यक्त कर रहे हैं, सख्त नजर आ रहे हैं।
कहाँ खड़ी है? डेटा में है क्या?
तो लाइव तस्वीर आपको first india दिखा रहा है। लाइव तस्वीरों में देख सकते हैं कि उनके साथ कई लोग मौजूद हैं और साथ ही आदर्श नगर के प्रत्याशी Ravi Nayyar भी मौजूद हैं। बाल मुकुंदाचार्य खुद धरने पर हैं क्योंकि झगड़े से जुड़ा पूरा मामला है। कई लोगों ने सरियों से हमला किया है, बाइक पर वो बैठकर आए थे। बदमाशों के खिलाफ कार्रवाई की वो मांग उठा रहे हैं और उन्होंने ये भी कहा कि जब पुलिस को इस मामले की सूचना दी गई तो पुलिस ने ये कहकर मामले को रफा दफा करने की कोशिश की कि बदमाश जो थे वो राहगीर है, उनका कोई दोष नहीं है। यानी कि कुल मिलाकर वो ये कहते हुए नजर आए कि राहगीर कहकर उन लोगों को छोड़ दिया गया जिन्होंने हमला किया था। और वो लगातार ये कह रहे हैं कि जिन लोगों ने हमला किया था, जिस बाइक पर वो बैठकर आए थे उस बाइक के नंबर भी हमारे पास है। तो ऐसे में कार्रवाई की मांग लगातार वो कर रहे हैं। और तस्वीरें आप देख रहे हैं जयपुर से, लाइव तस्वीरें first india आपको दिखा रहा है।
बोल दे अंदर।
तो स्वामी बाल मुकुंदाचार्य धरने पर, उनके साथ आदर्श नगर के प्रत्याशी Ravi Nayyar भी मौजूद है। झगड़े से जुड़ा पूरा मामला है। यहाँ पे कुछ बाइकों ने सरियों से हमला किया था, जिसके बाद वो आक्रोशित नजर आ रहे हैं और बाल मुकुंदाचार्य कहते हुए नजर आ रहे थे कि इस हमले में उनके कुछ लोग घायल हुए हैं, ऐसे में सख्त से सख्त कार्रवाई हो। और फिलहाल वो धरने पर है। उनके साथ आदर्श नगर से भाजपा के जो प्रत्याशी है, जो भाजपा के उम्मीदवार है, Ravi Nayyar भी मौजूद है।
हाँ पढ़ा दो और फ़ोन हो।